गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हमारी होमवर्क शीट फोर है। सब्जेक्ट हमारा इंग्लिश हैंड राइटिंग है और क्लास nursery है। इस वीडियो के माध्यम से बता रही हूँ। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है? इंग्लिश हैंड राइटिंग ये हमारी इंग्लिश की हैंड राइटिंग मतलब है। तो इसमें मैंने ये एक लाइन में, पूरी लाइन में डी बनाया है। डी कैसे बनाएँगे? लाइन किया, इसके बाद में स्टैंडिंग लाइन, फिर इसके बाद में कर्व लाइन। तो इस तरह से ये हमारा डी बना है। तो अब इस तरह से ये करेंगे। इसके बाद में question number two, write one to six counting. One से लेके सिक्स तक काउंटिंग को लिखना, जैसे one two three four five six, इस तरह से आपको लिखना है अच्छे से और उसको अच्छे से पढ़ना है, याद भी करना। इसके बाद में question number three, write seven, मतलब ये सेवन है, सिक्स के बाद क्या आता है सेवन, तो मैंने यहाँ पर सेवन लिखा हुआ है और सेवन पूरी लाइन में लिखा है। यहाँ पर, यहाँ पर सेवन लिखना है, जैसे यहाँ पर सेवन बना है, जैसे मैंने ये डॉट डॉट दिए हैं उसी तरह से आपको लिखना है, इस तरह से करना है। इसके बाद में question number four, write A to G capital letters, मतलब ए से लेके जी तक है कैपिटल लेटर्स। जैसे मैंने आपको अभी लिखाया था, तो आपको यहाँ पर बिना देखे जो आपने याद किया है उसको आपको बिना देखे लिखना है। जैसे A for apple, B for ball, C for cat, D for dog, E for elephant, F for fish, G for grapes. तो इस तरह से इसको लिखना और अच्छे से याद करना। क्वेश्चन नंबर फाइव, ये क्या है मैच। तो इसमें आपको क्या करना है, मैच करना है, इधर भी मैच करना है, इधर भी। जैसे ये बी है, सी ई, तो इधर ई बी सी, तो इसमें बी बी में मैच करना है, सी सी में, ई ई में मैच करना है, इस तरह से ये करना है। इसके बाद में question number six, colour it, ये कलर इट है, इसमें आपको क्या करना है, ये मैंने जो आइसक्रीम बनाई है तो इसमें आपको अच्छे से कलर फिल करना है, इसी तरह से ये करना है। Thank you.